देखो, वेदों में एक होमा पक्षी की बात आती है। वो पक्षी बहुत ऊंचाई पर उड़ता है, बहुत ऊंचाई पर, और वर्णन आता है कि वो उस ऊंचाई पर ही अंडा प्रसव करते हैं, और अंडा ऊपर से नीचे आए इतने में तो बीच में ही वो फूट भी जाता है, पक्षी बाहर आ जाता है, और वो भी नीचे की ओर आता है, धरती से टकराए इतने में तो उसकी नज़र पड़ जाती है, आंख खुलने पर, अरे मैं टकराऊंगा तो मर जाऊंगा, तो फिर वो ऊंची उड़ान भरना शुरू कर देता है। आंख खुल जाती है तो पता चलता है कि मैं टकराऊंगा, मर जाऊंगा, नष्ट हो जाऊंगा। आंख नहीं खुली थी तो आ रहा था वो पक्षी नीचे की ओर, लग रहा था कि मैं आगे गति कर रहा हूं। आज संसार में ऐसा ही होता है, कितना गिरते चले जाते हैं पर लगता है कि हमने तो अपने मां बाप को पीछे छोड़ दिया, आगे आ गए, क्या खाक पीछे छोड़ दिया? तुम गिर रहे हो नीचे। आंख खुले तो पता चले कि हम गिर रहे हैं। जैसे उस पक्षी को आंख खुलने पर पता चलता है कि मैं गिर रहा हूं, आंख खुले। और जिसकी आंख नहीं खुली ना, जो आंख खोलने का यत्न भी नहीं करता, उसकी आंखें तो लोचन मोर पंख करी लेखा, मोर के पंख पर लगी हुई छापे हैं छापे, उससे क्या दिखेगा? कुछ भी नहीं दिखेगा। और ऐसे लोग ही संसार से सुख लेने की इच्छा करते हैं। ये तो ऐसा हुआ जैसे चित्र लिखित घोड़ा है, पेंटिंग किया हुआ, और उस पर बैठकर कोई सवारी करने की इच्छा करे तो कितना नादान है। चित्र का घोड़ा है और उस पर सवारी करने की इच्छा कर रहा है। चित्र लिखित सूर्य से अंधेरा नहीं मिटेगा, चित्र लिखित घोड़े पर सवारी नहीं हो पाएगी। आंख खुलने की जरूरत है। मोर के पंख पर बनी आंखों से कुछ नहीं दिखता। आज लोगों की आंखें मोर पंखी हो गई है, सूझता नहीं है कि मेरा भला किस में है, मेरा हित किस में है। पर जो सत्संग में जाते हैं उनको सूझने लगता है कि मेरा हित किस में है। शक्ति तो है पर दृष्टि न होने के कारण शक्ति आत्मघाती हो जाती है। लोग नहीं अपने हाथों अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारते हैं, अपने विनाश को आमंत्रित कर देते हैं।
शक्ति है पर दृष्टि नहीं है। गुरु दृष्टि देते हैं। जैसे श्री कृष्ण ने अर्जुन को दृष्टि दी, दिव्यम ददामी ते चक्षु। अर्जुन ने जब कहा मुझे विराट रूप का दर्शन कराइए, भगवान ने कहा वो इन आंखों से नहीं होगा, मुझे तुझे दृष्टि देनी होगी। वेदव्यास जी महाराज ने धृतराष्ट्र के सारथी संजय को दृष्टि दी थी, युद्ध के मैदान में क्या हो रहा है वो देख सकेगा। और उस दृष्टि के द्वारा संजय ने भगवान के रूप का दर्शन भी किया था। गुरु दृष्टि देते हैं। उदयपुर में सत्संग था, राजस्थान में उदयपुर। वहां 9, 10, 11 दिसंबर की बात है, पिछले साल। एक सज्जन ने मुझे हाथों हाथ चिट्ठी दी। उनका नाम कमला शंकर, चित्तौड़ के पास रहते हैं राजस्थान में। वहां से सत्संग सुनने आए थे। बोले मेरी आंखों की रोशनी कम होते होते एकदम चली गई थी, दिखता नहीं था। डॉक्टरों के पास गए पर डॉक्टर बोले कि भाई हम कुछ नहीं कर सकते। परिवार वालों ने कहा लगता है किसी ने कुछ कर दिया है। आजकल लोग बेचारे बड़े भोले भाले, कोई भी तकलीफ आई और वो दूर नहीं हुई तो बोलते हैं किसी ने कुछ कर दिया है। पर मैं दावे से कहता हूं, जिसके जीवन में ब्रह्मज्ञानी गुरु की दीक्षा है और वो जप करता है और सदाचारी जीवन जीता है, चरित्र को पवित्र रखता है, तो एक तांत्रिक नहीं सौ तांत्रिक मिलकर भी उसका बाल बांका नहीं कर सकते। ब्रह्मज्ञानी गुरु के मंत्र में वो शक्ति है। गुरु का मंत्र रक्षणहार ब्रह्म होता है। मंत्र केवल अक्षर नहीं होता, रक्षणहार है। कई भाइयों के बहनों के मैंने जीवन में, उनके जीवन में घटनाएं देखी हैं, कैसे कैसे उनको लाभ होते हैं। यूपी उत्तर प्रदेश में बांदा जिला है, वहां की एक बहन अपनी बड़ी बहन के साथ, मां के साथ अहमदाबाद आश्रम में आई थी। उसने मुझे बताया, बोले मैं पढ़ती थी तो एक तांत्रिक आते जाते मेरे पीछे पड़ गया, मुझे अपने जाल में फंसाना चाहता था। पर मैंने सत्संग सुना था टीवी पर और चरित्र को पवित्र रखने की शिक्षा सुनी थी। तो उसने क्या किया, मुझे अपने वश में करने के लिए एक प्रेत को मेरे पीछे लगा दिया और वो प्रेत मुझे बड़ा तंग करता था। कभी-कभी तो मैं रात को सोती तो मुझे दिखता कि उसने मेरी आंखों के ऊपर के बाल, ये बोहें काट दी है।
जागने पर आईने के सामने जाती तो देखती सचमुच ये बोहें कटी हुई है। कभी-कभी दिखता कि वो प्रेत मेरे को मार रहा है तो सचमुच देखती कि हाथों में और पैरों में चाकू के घाव हैं और खून निकल रहा है, पीड़ा हो रही है। ऐसी हालत थी बोले मेरी। पर गाजियाबाद में गुरुदेव का सत्संग था तो मैं, मेरी माँ वहाँ से बांदा से गाजियाबाद आए, सत्संग सुना और आखिरी दिन दीक्षा ले ली। जब शुरू किया, एक रात को फिर वही तांत्रिक और प्रेत मेरे स्वप्ने में आए वार करने को, पर मैं गुरु मंत्र बोलने लगी तो गुरुदेव मुझे अपने हाथ में गदा लेकर आते हुए दिखे और उस प्रेत और तांत्रिक की ऐसी पिटाई की, मैंने स्वप्ने में देखा, ऐसी पिटाई की, ऐसी पिटाई की। आप देखो, आप इस बात को अन्यथा मत मानना कि अर्थवाद के रूप में मत लेना कि समझाने के लिए बोल रहे हैं। नहीं नहीं, त्रिजटा को स्वप्न दिखा था कि एक वानर आया है, राक्षसों को मारा है और पूरी लंका को जला दिया है। आप बताओ, ये स्वप्न सच हुआ था कि नहीं हुआ था? तो ऐसे ही उस कन्या ने बताया, मैंने स्वप्ने में देखा बापूजी ने गदा लेकर वो प्रेत और तांत्रिक को खूब पीटा, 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 वो भाग गए। और उस दिन के बाद कभी वो मुझे नहीं दिखे, न स्वप्ने में, न मेरे को कोई तकलीफ हुई। तब से मेरा स्वास्थ्य भी बढ़िया रहता है। और बोले मेरी बहन की, बड़ी बहन की सगाई हुई थी, वो टूट गई थी किसी कारण से, तो बहन को और माँ को दुख होता था। तो फिर गुरुदेव ने स्वप्ने में मेरी बहन को दर्शन दिया और कहा, मैंने ही तुड़वाई है बेटी, चिंता मत करना। इसीलिए तुड़वा दी कि सीता जी की तो एक बार अग्नि परीक्षा हुई, तेरी वहां शादी होती तो तेरी रोज अग्नि परीक्षा होती, तू परेशान होती, तेरी शादी ऐसे घर में होगी कि सब देखते रहेंगे। और सचमुच उसका विवाह एक अच्छे परिवार में संपन्न हुआ। उसके पति ने भी भगवान के नाम की दीक्षा ली और वो परिवार बहुत आनंद में है। ना समझ आदमी को ये दिशा समझ में नहीं आती, दिख नहीं सकती। कोपरनिकस ने जब दूरदर्शक यंत्र खोजा था तो लोग कहने लगे कि ये जालसाजी है, अगर तारे होते तो हमारे बाइबल में वर्णन होता, बाइबल में वर्णन नहीं इसलिए तारे नहीं। अरे तुम बाइबल में वर्णन नहीं इसलिए तारे नहीं है, किसने कहा? कोपरनिकस का बहुत विरोध हुआ बेचारे का, आदमी बड़ा समझदार था, पर धीरे धीरे जब उसने लोगों को विश्वास में लिया तब उनको पता चला कि इसकी बात सच्ची थी, हमारी बातें, हमारी कल्पनाएं झूठी थी।
जब जब संत अवतार लेकर आते हैं तो सज्जन लोग तो उनके प्रति दृढ़ श्रद्धा भक्ति रख के अपना कल्याण कर लेते हैं, पर अश्रद्धालु और ना समझ व्यक्ति उनका विरोध करते हैं, उनके बारे में अनर्गल बातें करते हैं। भगवान बुद्ध का आगमन होने वाला था एक नगर में। राजा के मंत्री ने कहा कि राजन चलो हम उनका स्वागत करने के लिए चले। राजा बोला, मैं क्यों जाऊं एक भिखारी का स्वागत करने? मंत्री तो देखते ही रह गए कि ये इस संत को भिखारी कह रहे हैं। मंत्री ने कहा, राजन आप मेरा इस्तीफा त्याग पत्र स्वीकार कीजिए। अब राजा विलासी था, मंत्री मेहनतू था, पुरुषार्थी था। राजा ने कहा, मैं क्यों तुम्हारा त्याग पत्र स्वीकार करूं, कारण बताओ। बोले, कारण बाद में बताऊंगा, पहले मेरा त्याग पत्र स्वीकार करो, मुझे मंत्री पद पे नहीं रहना है, मैं छोड़ रहा हूं। बोले, पर कारण क्या? बोले, कारण ये कि अभी जो राज्य आपके पास है ना, जिसको पाकर आप गर्व कर रहे हो कि मैं राजा हूं, वो राज्य बुद्ध ने वर्षों पहले तुच्छ जानकर ठुकरा दिया था, और उन्होंने जो पाया है अभी, वो पाने में आपको कई जन्म लग सकते हैं, क्योंकि आपकी विचारधारा ऐसी हल्की है और आप उनको भिखारी कहते हो। पर मेरी, मेरे से अगर पूछो तो उनके आगे आप भिखारी हो। उन्होंने शांति पाई है, आपने कहां पाई है? आपको अभी भोग करके सुख पाने की मन में इच्छा है, उनके मन में वो नहीं है। राजा को अपनी भूल समझ में आई और उसने माफी मांगी। भगवान राम, भगवान कृष्ण ये धरती पर अवतार लेकर आए, तब भी ना समझ लोगों ने तो उनका विरोध किया, समझदारों ने लाभ लिया और आज भी ले रहे हैं उनके नाम का जप करके, उनके नाम का सुमिरन करके। राम नाम कलि अभिमत दाता, हित पर लोक लोक पितु माता। तो ये जीवन कोरे कागज की तरह है, क्या लिखना ये हम पर निर्भर है, हमारे हाथों का ही सारा निर्माण है। शांति और प्रसन्नता के प्रसून खिलाने हो तो भी हमारे हाथ में है, मुक्ति के दिए जलाने हो तो भी हमारे हाथ में है, और हृदय में अगर जख्म करने हो तो वो भी इंसान के हाथ में है।
भगवान ने स्वतंत्रता दी है, अब उसका क्या उपयोग करते हैं ये आदमी के हाथ में है। चाहे तो गिरकर मिट्टी में कीचड़ बने, चाहे तो कमल बनकर खिले। कोरे कैनवास पर चित्रकार जैसा चित्र उबारना चाहेगा वैसा बनेगा। अनगढ़ पत्थर है, जैसी मूर्ति बनाना चाहेगा शिल्पकार बना लेगा। वर्णमाला है तैयार, गाली लिखो कि गीत लिखो, मर्जी इंसान की है। वेद के मंत्र लिखो या अपशब्द लिखो। हरियाणा राज्य में चरखी दादरी एक नगर है छोटा सा, वहां सत्संग था तो मुझे एक परिवार के लोगों ने बताया कि 10 जून 2003 को उनकी पत्नी ने एक बालक को जन्म दिया। थोड़े दिन में पता चला कि बच्चे को दिखता नहीं है। जब मासूम बच्चा दिखता नहीं है, माँ बाप को कितना दुख होगा। बड़े बड़े डॉक्टरों के पास ले गए दिल्ली, तो उन्होंने कहा कि ऑपरेशन होगा पर ठीक आंखें होगी कि नहीं हम गारंटी नहीं देते, आप इतने हजार रुपए जमा करा दो। करा दिए, ऑपरेशन की तारीख बता दी। पति पत्नी घर आए। घर आकर उन्होंने सोचा शल्य चिकित्सा होगी तब होगी, क्यों ना हम दैवी चिकित्सा शुरू कर दें। दैवी चिकित्सा है प्रार्थना, ध्यान, अंतर्यात्रा, ये दैवी चिकित्सा है। शल्य चिकित्सा खतरे से खाली नहीं है, दैवी चिकित्सा में कोई खतरा नहीं है, आनंद ही आनंद है। गुरु नानक जी ने भी इस दैवी चिकित्सा के बारे में कहा है, साध के संग मिटे सब रोग, नानक साध भेटे संजोग। तुलसीदास जी ने कहा, राम कृपा नासही सब रोगा, जो एही भांति बने संजोगा। सदगुरु वैद वचन विश्वासा, संयम यह न विषय के आशा। घर आकर उन्होंने क्या किया, जप शुरू किया और 108 पाठ शुरू किए श्री आशा रामायण के। पाठ करते और जल उसको थोड़ा थोड़ा चम्मच से मुंह में डालते, थोड़ा हल्का सा छींटा मारते आंखों पर।
108 पाठ जिस दिन पूरे होने थे, पाठ की अंतिम पंक्तियां पढ़ रहे थे। मन में नाम तेरा रहे, मुख पे रहे सुगीत, हमको इतना दीजिए, रहे चरण में प्रीत, हमको इतना दीजिए, रहे चरण में प्रीत। प्रीति की शक्ति निराली है। उन्होंने आखिरी पाठ जब पूरा हुआ और जल लेकर बच्चे की आंखों पर छांटा तो पाया उन्होंने कि अब बच्चे को लगता है दिख रहा है, वो माँ के तरफ कैसे हाथ बढ़ा रहा है, पिता के तरफ कैसे बढ़ा रहा है। जब हॉस्पिटल गए तो डॉक्टर कहने लगे आश्चर्यचकित होकर कि आपने कहीं और इलाज कराया क्या? बोले नहीं नहीं, हमने शल्य चिकित्सा नहीं, हमने दैवी चिकित्सा की। बाहर से तो गुरुजी से कोई बात भी नहीं की, परंतु दिल से प्रार्थना कर ली तो दूर बैठे हुए भी देखो, प्यार में दूरी नहीं रहती और देरी नहीं रहती, भक्ति में दूरी नहीं रहती और देरी नहीं होती, तत्काल सिद्धि होती है। प्रार्थना से और हृदय पूर्वक की शरणागति से तुरंत सिद्धि होती है। हाथी की शरणागति दृढ़ थी तो कैसी सिद्धि हुई, भगवान आए कि नहीं आए? आप सोचो। द्रौपदी की हृदय पूर्वक की शरणागति थी और भाव दृढ़ था तो कहां हस्तिनापुर, कहां द्वारिका, कैसे द्रौपदी की रक्षा हो गई, उसकी लाज बच गई। हृदय का भाव बड़ा व्यापक होता है, बड़ा व्यापक, शब्द की अपेक्षा भी हृदय का भाव व्यापक होता है। तो ये भाव हमारा और बढ़े, इसी के लिए ये मनुष्य जन्म है। जैसे चौरासी लाख योनियों में ये शरीर दुर्लभ है, उसी प्रकार मनुष्य जन्म में सत्संग और सदगुरु का सानिध्य दुर्लभ है। पर दुर्लभ आज सुलभ करी पावा, वो हमको सुलभ हुआ है। मैं तो निवेदन करूं, आप जरूर सुने, जरूर सुने। व्यवहारिक उन्नति भी होगी, परमार्थिक लाभ भी होगा। लाभ की कछु हरि भक्ति समाना, जेहि गावही श्रुति संत पुराना। पूज्य बापूजी सत्संग में कहते हैं, जैसे बलि राजा ने भगवान पर दृढ़ विश्वास रखा, ऐसे हम भी भगवान पर, भगवत प्राप्त गुरु पर, उनके वचनों पर रखें। हमारे नेत्र भगवान तक नहीं पहुंच सकते, पर सर्वसमर्थ भगवान हमारे नेत्रों में आ सकते हैं।
एक वृद्ध सज्जन जा रहे थे, आंखों से दिखता नहीं था, कानों से सुनाई बहुत कम देता था, हाथ में लकड़ी लेकर जा रहे थे। जवान लड़कों ने मजाक उड़ाते हुए कहा कि कहाँ जा रहे हो? बोले सत्संग में जा रहा हूं। तो कहा सुनाई तो कुछ देता नहीं है आपको, संत थोड़ी कान में आकर जोर से बोलेंगे और दिखाई भी नहीं देता, तो जाने का फायदा क्या? उस वृद्ध सज्जन ने कहा कि मैं तो संत के दर्शन नहीं कर पाऊंगा, पर संत की नज़र तो मुझ पर पड़ जाएगी, ये मेरे लिए सौभाग्य की बात है। तो युवकों ने कहा भीड़ बहुत और संत की नज़र आप पर न पड़े तो जाने का फायदा क्या? बोले भले संत की नज़र मुझ पर न पड़े, पर जो भगवान सारी दुनिया को देख रहे हैं उस भगवान की नज़र तो मुझ पर होगी कि मैं तुम्हारी तरह सिनेमा थिएटर में नहीं जा रहा, परंतु किसी संत के चरणों में सत्संग सुनने के लिए जा रहा हूँ। ईश्वर तो देख रहे हैं ना, भगवान तो देख रहे हैं, बस मुझे इस बात का आनंद है कि मैं सही जगह पर जा रहा हूँ, गलत जगह पर नहीं जा रहा। श्योपुर में सत्संग था, राजस्थान और मध्य प्रदेश की सीमा पर है। तो वहाँ के विधायक सत्संग सुनने आए, फिर आखिरी दिन दीक्षा भी ली और दीक्षा लेकर फिर गए नहीं। दीक्षा के बाद दोबारा दूसरा सत्र शुरू हुआ, बापूजी पधारे, उसके बाद डेढ़ पौने दो बजे वो घर गए। विधायक एमएलए सुबह पौने छह बजे आए और पौने दो बजे गए दोपहर को घर। मैंने देखा रिसेस में दीक्षा के बाद नाश्ता करने भी नहीं गए, बैठे रहे। अरे बोले ये काम तो सारी जिंदगी होते रहेंगे, ऐसा सत्संग रोज रोज थोड़ी मिलता है। बड़े भाग पाइब सत्संगा, बिनहि प्रयास हो वहीं भवभंगा। एक पत्नी ने अपने पति को कहा कि सारा दिन बस पैसा पैसा करते हो, संत आए सत्संग करने, आप जाओ सुनने के लिए, आठ से दस रोज रात को बोलते हैं वो, आप तो खाली दो दिन ही है, आप जाओ। बोले ठीक है कल जाऊंगा। दिन भर का थका हुआ था, सत्संग की जगह पर आया, महाराज जी पधारे। महाराज बोले ऐसे स्वाभाविक आए हो, गर्दन हिलाती उसने और सो गया। फिर गर्दन झुक गई, बीच में आंख खुली कुछ क्षणों के लिए। महाराज जी बोले बैठे हो, मजे में हो, बैठे हो। फिर सो गया। आखिरी में महाराज बोले जा रहे हो, पूरा हुआ तो। घर आया, पत्नी ने पूछा क्या सुना आज बताओ। अब उसने कुछ सुना तो था नहीं, क्या बोले? बोला भूख लगी है, पहले रोटी तो खिला। खिलाया।
पति ने सोचा कि बाद में तो भूल जाएगी, बात बदल जाएगी, पर पत्नी भी होशियार थी। खिलाने के बाद फिर पूछा, बताओ महाराज जी क्या बोले थे? अब ये क्या बताए? इसने कहा, अरे महाराज जी तो बहुत बढ़िया बोले, आनंद आ गया, आनंद आ गया, बहुत मजा आया, और कुछ बताओगे? इतने में क्या हुआ कि कुछ चोर उनके घर पर आए सेंध लगाकर पीछे से। पत्नी फिर कहती है, बताओ महाराज जी क्या बोले थे? तो ये जोर से बोला, आए हो। चोरों ने सोचा घर वाले ने हमको आते हुए देख लिया, तो डर के मारे बैठ गए। पत्नी ने पूछा, और क्या बोले महाराज जी? ये जोर से बोला, बैठे हो। चोरों को लगा कि इसने हमको बैठते हुए भी देख लिया, अब यहां से भागने में ही भला है। पत्नी पूछी, और क्या बोले महाराज जी? तो ये जोर से बोला, जा रहे हो। ओहो, चोरों को हुआ कि ये हमको देख रहा है इतना ही नहीं, पर हमारे दिल की बात भी जान गया, हम तो जाने की सोच रहे हैं, अंतर्यामी मालूम होता है ये आदमी। चोर तो सिर पे पैर रखकर भागे। शोर हुआ, पति पत्नी ने दृश्य देखा, बात समझ गए। तब उस आदमी को हुआ, मैंने सत्संग की जगह पर झोंका खाते खाते खाली तीन शब्द सुने, मेरा घर लुटने से बच गया, काश पूरी बात सुन लेता। प्रवर श्रोता होते हैं ना, वो आदि से अंत तक आदरपूर्वक सुनते हैं। पर जो अवर श्रोता होते हैं, ये बात भागवत जी में आई है, प्रवर श्रोता और अवर श्रोता की। अवर श्रोता होते हैं वो जब जी में आएगा आएंगे, जब जी में आया उठकर चल मेरे भाई। एक ऐसा अवर श्रोता था, किसी महात्मा की कथा में गया, महात्मा ने कहा भगवान सब में है। ये बात सुनकर उसने सोचा बस सार बात सुन ली, भगवान सब में है और भगवान सबका भला चाहते हैं। वो उठ के चल दिया। हुआ क्या, एक हाथी पागल हुआ था, उसका महावत पीछे से दौड़ता हुआ आ रहा था हाथी के पीछे पीछे, और चिल्ला रहा था, भाई साहब हट जाना, किनारे हो जाना, ये पागल हो गया है, भड़क गया है। लोग सब साइड हो रहे थे, पर इस अवर श्रोता ने सोचा कि महाराज जी आज ही बोले भगवान सब में है तो हाथी में भी है, और भगवान सबका भला चाहते हैं तो ये मेरा बुरा क्यों करेंगे। तो खड़ा हो गया अकड़ कर। अब हाथी तो हाथी, उसने पकड़ा उसको सूंड में, पछाड़ा जोर से, बेचारे को दो चार फ्रैक्चर हो गए, हॉस्पिटल में रहा।
काफी दिनों के बाद दोबारा वो महाराज जी से मिला, पट्टे बंधे हुए थे अभी। महाराज जी पूछे क्या हुआ भाई? बोले आपका प्रवचन सुना तो मेरा ये हाल हो गया है। बोले हो नहीं सकता तू मेरा प्रवचन सुने और ये हाल हो, कुछ गड़बड़ है। बोले महाराज उस दिन आप बोले थे, सारी बात उसने बताई। मैंने सोचा कि अब तो सार बात सुन ली, अब जाऊं। गया तो फिर ऐसा ऐसा हुआ। संत ने कहा तूने अधूरी बात सुनी ना इसलिए ये नुकसान हुआ, पूरी बात सुनता तो नहीं होता। बोले कैसे? तूने ये तो सुना भगवान सब में है, सबका हित चाहते हैं, तुझे हाथी में भगवान दिखा, पर हाथी के पीछे उसका मालिक भी आ रहा था और वो कह रहा था अरे भैया जरा किनारे हट जाना, ये मार डालेगा, पटक देगा, जरा हट जाना। तुझे महावत में भगवान क्यों नहीं दिखा? सावधान करने वाले में भी तो दिखना चाहिए था ना, उसमें नहीं देखा, अधूरी बात सुनी इसलिए अधूरा काम हुआ और ये चोट लगी तेरे को। पूरी बात सुनता ना प्रवर श्रोता होकर। भगवत गीता में तो भगवान कृष्ण कितनी प्यारी बात कहते हैं, 18वें अध्याय का 71वां श्लोक है, श्रद्धावान अनुसूयश्च शृणुयादपि यो नरः सो अपि मुक्तः शुभान लोकान प्राप्नुयात पुण्य कर्मणाम। अर्जुन, जो श्रद्धावान होकर सुनता है और दोष दृष्टि से रहित होकर सुनता है, निर्णायक नहीं पर निष्ठावान होकर सुनता है, वो शरीर छूटने पर पुण्यवान के शुभ लोकों में चला जाता है। खाली सुनने की ऐसी महिमा है। बोलो, सुनकर वैसा करे तब तो कहना ही क्या, पर केवल सुन ले दोष दृष्टि से रहित होकर, तो उसको कितना लाभ हो जाता है। दिल्ली में एक परिवार के लोग मुझे मिले थे, उनकी बेटी ने मुझे कहा, सरिता बेटी का नाम, बोले कॉलेज की फाइनल की परीक्षा थी तो मुझे बहुत डर लग रहा था एक विषय का, फिर भी मैंने सोचा भाई सारस्वत्य मंत्र मेरे साथ है, मुझे डरने की कोई जरूरत नहीं है। तो रात को गुरुदेव का सुमरण करते करते, जप करते करते सो गई। सपना देखा कि मैं पेपर दे रही हूं वही विषय का, और बापूजी मेरे पास खड़े हैं और कह रहे चिंता मत कर, मैं हूं तेरे साथ, क्यों डरती है, लिख। लिख कर पेपर दिया और आंख खुल गई। तो मुझे संतोष हुआ कि मेरा पेपर बढ़िया ही जाएगा, और सबसे ज्यादा अंक बोले मुझे उसी विषय में मिले थे। तो सुमिरन किया ना। सोते समय लोग कोई गाने सुनते हैं, कोई फिल्में देखते हैं, रात को देर तक टीवी चलती है कईयों के घर में। बुद्धिमान वो है जो रात को घर का वातावरण आध्यात्मिक बनाए, भक्ति भाव वाला बनाए। इससे क्या मिलेगा?
घाटे का सौदा है, बहुत घाटे का सौदा है, क्यों करना। एक आदमी ने बहुत शराब पी, अब सोचा कि पत्नी कुछ बोलेगी, क्योंकि चलते चलते ठोकर भी लग रही थी, नशे के कारण गिरता पड़ता चल रहा था। मेडिकल स्टोर से कुछ पट्टियां खरीद ली, लगा दूंगा सुबह तक ठीक हो जाऊंगा। घर आते ही बाथरूम में घुस गया, आईने के सामने खड़े होकर पट्टियां लगा दी। सुबह हुई, पत्नी ने रजाई हटाई और गुस्से से कहा कि बाथरूम में आईने पर इतनी सारी पट्टियां क्यों लगाई है? अरे आईने पर लगाई? हाँ आप देखो। वो गया बाथरूम में, देखा कि नशे नशे में आईने के सामने खड़े होकर पट्टी अपने को लगाने के बदले वहां लगा दी, पूरे आईने पर पट्टियां चिपका दी जगह जगह। नशे के कारण व्यक्ति को पता ही नहीं होता कि क्या करना चाहिए। अविद्या का नशा है, धन का, सत्ता का, सौंदर्य का, अधिकार का, ये नशा है। इस कारण व्यक्ति को सूझता नहीं है। और कई तो ऐसे सदगुरु को भूलकर, गुरु परंपरा को भूलकर अपने को ही गुरु सिद्ध करने की चेष्टा में लग जाते हैं। कोई भी शास्त्र हो, अपने स्वार्थ और बौद्धिक विलास के लिए मन माने अर्थ लगा देना, इसमें ऐसा लिखा है तो इसका ये अर्थ नहीं, नहीं। ऐसे लोग जो प्रज्ञा के अपराध से पीड़ित हैं, वो तो कृष्ण भगवान की गीता पढ़कर भी अपना मनमाना अर्थ लगाएंगे और कृष्ण भगवान चौंकेंगे कि इसने मेरी गीता का क्या अर्थ कर दिया, अनर्थ कर दिया। हजारों पत्र अहमदाबाद आश्रम में आए हैं, उसमें से सैकड़ों मैंने पढ़े हैं। सब तो इतना पढ़ने का समय नहीं होता, वो विभाग दूसरा है सेवकों का। उसमें युवकों के पत्र थे कि युवा धन सुरक्षा पुस्तक पढ़ने से उनका जीवन कितना रूपांतरित हुआ, कितनी ऊंचाइयों को छू रहे हैं वो। परीक्षा में जो पहले 40-45% लाते थे वही अब 80, 85, 90, 95 तक पहुंचे हैं। मैं उनकी रिजल्ट की कॉपियां दिखा सकता हूं, पर प्रज्ञा का अपराध है तो सही बात सूझती नहीं है। गीता के 18वें अध्याय में भगवान कृष्ण ने बताया तीन प्रकार की बुद्धि होती है, तामसी, राजसी और सात्विक। उसमें सात्विक बुद्धि सही बात को सही समझकर सही की ओर ही चलती है। राजसी बुद्धि वाला आदमी सही को सही समझता है, गलत को गलत समझता है, पर जब करने की बारी आती है तो उसके द्वारा गलत ही होता है।
गड़बड़ करेगा। और तामसी बुद्धि तो गलत को सही मानेगा, सही को गलत मानेगा। ये तामसी बुद्धि है। आपको एक बात बताऊं, हरिद्वार में सत्संग था। एक आदमी ने मुझे बाद में बताया कि मुझे सिरदर्द की बीमारी थी, जेब में एनासिन और जो सिरदर्द की गोलियां होती है वो रखता था। जब भी सिरदर्द होता तो पानी से वो टैबलेट ले लेता था। जब सत्संग में बैठा था, सिरदर्द हुआ, गोली ली, पर आराम नहीं हुआ, अपितु सिरदर्द बढ़ता जा रहा था। ऐसा लगा कि फट जाएगा सिर। सोचा कि अब उठूं, नहीं बैठा जा रहा है। तो जैसे ही उठने की मैंने सोची, खिसकने की तैयारी की, इतने में गुरुदेव ने ही कहा चालू सत्संग के बीच में, अगर किसी को सिर दर्द हो रहा हो तो हाथ की पहली उंगली अंगूठे के ऊपर रखें, दबा दें, तीन उंगलियां सीधी और जीभ ऊपर और नीचे के दांतों के बीच में रखें। ज्ञान मुद्रा की स्थिति। बोले मैंने तुरंत वैसा किया, मुझे हुआ मानो गुरुदेव मेरे लिए ही कह रहे हैं। और जो ही मैं ऐसे बैठा, पाँच सात मिनट में तो सिर दर्द कम होते होते एकदम मिट गया। और मैं ये मुद्रा रोज करता हूँ। उसके बाद आज तक बोले छः साल बीतने को आए, मेरे को सिर दर्द नहीं हुआ, मैं बहुत स्वस्थ हूँ। एक ज्ञान मुद्रा के अभ्यास से। अब वो तो जा रहा था बेचारा, पर गुरुदेव ने कैसे घट घट के अंतर की जानत, भले बुरे की पीर पहचानत। बुद्धिमान लोग लाभ उठा लेते हैं। यदा ते मोह कलिलम, बुद्धि को मोह कलिल से मुक्त कर लेते हैं। गीता में आप देखो, उपदेश की शुरुआत भगवान ने की कि बुद्धि को मोह के दलदल से निकालो, और उपदेश की समाप्ति हुई, भगवान ने पूछा अर्जुन तुझे क्या अनुभव हो रहा है बता। तो अर्जुन ने कहा नष्टो मोह, हाँ, स्मृति लब्धा। तो भगवान ने शुरुआत में ही कह दिया बुद्धि मोह के दलदल से निकले। अर्जुन ने कहा नष्टो मोह, अब वो नष्ट हो गया। तो ये कैसे नष्ट होता है? सत्संग से होता है। इसलिए सत्संग में चलकर जाना, बैठना, सुनना बहुत बड़ी तपस्या है। मैं आप सभी तपस्वियों को हाथ जोड़ के प्रणाम करता हूं, आप प्रणाम स्वीकार करें।